फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सभी अच्छे होंगे। आज का जो हमारा वीडियो है वो ransomware के ऊपर होने वाला है। जी हाँ, पिछले दिनों ransomware अटैक ने जो हमारे एम्स नई दिल्ली है उसकी सारी डिजिटल सेवाओं को ठप कर दिया है। वहाँ सारे के सारे काम अब जो है ऑन पेपर पे हो रहे हैं। ये हमारे देश के लिए काफ़ी चिंता का विषय है। जानते हैं इसके बारे में कि आखिर ransomware होते क्या हैं, किस तरीके से हमारे कंप्यूटर में आते हैं और अगर ये हमारे कंप्यूटर में आ जाएं तो ये किस तरीके से हमें हैंडल करते हैं। जैसा कि हम जानते हैं, एम्स देश का सबसे प्रतिष्ठित मेडिकल संस्थान है। यहाँ एक आम इंसान से लेकर के जितने भी बड़े राजनेता हैं, कोई सरकारी अधिकारी हैं, उनका भी पर्सनल डेटा इनके पास मौजूद रहता है। इतने बड़े स्तर से इस डेटा से अपना नियंत्रण हटना और यहाँ की जितनी भी ऑनलाइन सर्विसेज है इनका ठप हो जाना, ये देश के लिए एक बहुत बड़ी चिंता का विषय है। क्या होता है ransomware? Ransomware बेसिकली एक मेलवेयर सॉफ्टवेयर है जो ख़ास तौर पर हमारे कंप्यूटर को या कंप्यूटर में मौजूद किसी सॉफ्टवेयर को पहुंचाने के लिए बनाया जाता है। ये कंप्यूटर से हमारा जो पर्सनल डेटा है, चाहे वो हमारा एड्रेस है, हमारा फ़ोन नंबर है, हमारे पासवर्ड्स हैं, इन सभी की जानकारी को जो है ले लेता है। इस तरीके के जो है मेलवेयर सॉफ्टवेयर अवेलेबल जो है अवेलेबल नहीं बोलेंगे, काफ़ी तरीके के जो मेलवेयर सॉफ्टवेयर हैं वो आ, होते हैं, ठीक है, जो एक तरफ से हमारे सिस्टम को इनक्रप्ट करते हैं या हमारे डेटा को इनक्रप्ट कर सकते हैं। तो कौन-कौन से वो होते हैं? काफ़ी सारे हैं यहाँ पर, ठीक है, लगभग सात तरह के होते हैं। एक तो virus होता है, जिसे हम बोलते हैं कि virus हमारे फ़ोन के अंदर आ गया या फिर virus हमारे लैपटॉप में virus आ गए हैं। ट्रोजन होते हैं, रोबोटिक्स होते हैं, एडवेयर होते हैं, वॉर्म होते हैं और क्राइम क्राइमवेयर होते हैं और spyware होते हैं। तो ये लगभग सेवन टाइप्स के होते हैं मेलवेयर सॉफ्टवेयर। बात करेंगे कि इनकी पहचान हम कैसे कर सकते हैं, मतलब हमें किस तरीके से पता चल सकता है कि हमारे सिस्टम के अंदर जो है virus आ गया है या फिर कोई मेलवेयर फंक्शन सॉफ्टवेयर आ गया या फिर कोई spyware आ चुका है। तो जब भी आप अपने सॉफ्टवेयर को, जब भी आप अपने सिस्टम को या किसी सॉफ्टवेयर को आप यूज़ कर रहे हो, आपको कैसे पता चलेगा कि वहाँ पे virus आ गया है? आपको या तो पॉपअप के द्वारा कोई नोटिफिकेशन मिलता रहेगा, ठीक है, मतलब आपको कोई चीज़ आपकी अपनी स्क्रीन पर बार बार दिखाई दे रही है, आप नहीं चाह रहे हो कि वो चीज़ आपको दिखे बट वो दिख रही है आपको। आप कुछ और ब्राउज़ कर रहे हो बट आपको कुछ और ही दिख रहा है और ऐसा एक बार नहीं बार बार हो रहा है, तब आप ये समझ सकते हैं कि नोटिफिकेशन जो है virus आपके अंदर आ चुका है आपके सिस्टम में। मतलब बेसिकली कोई भी ऐसा काम जो आप अपने सिस्टम के साथ नहीं कर रहे हो और वो काम आपको दिख रहा है आपकी स्क्रीन पर या उस सॉफ्टवेयर के अंदर आपको दिख रहा है, तो आप ये मान लीजिए कि आपका जो सॉफ्टवेयर है वो इनक्रप्ट हो चुका है, आपका डेटा इनक्रप्ट हो चुका है, आपके सिस्टम में या फ़ोन में आपका virus आ चुका है। ऐसा नहीं है कि हमने इससे पहले cyber attack के बारे में नहीं सुना है। मई 2017 में इंटरनेट के इतिहास का सबसे बड़ा cyber attack दुनिया ने देखा, जिसका नाम था वानाक्राई। ये यूरोप या इससे पश्चिमी के जो अन्य देश हैं उनमें इसका ज़्यादा प्रभाव पड़ा।